Let's do question number third of exercise 3C, that is whole number, question number third is find the difference, हमें difference निकालना है, देखिए यहाँ पर last का जो number है वो 99 है, तो इसको easy करने के लिए ट्रिक होती है, देखिए क्या होती है वो ट्रिक, हमारा first part है 463-9, तो हम 9 को क्या लिख सकते हैं, अगर आप देखिए, 463 और हम 9 को क्या लिख सकते हैं, 10 minus 1 लिख सकते हैं, अब मैं brackets open कर रही हूँ, 463, अब हमेशा दिहान रखिएगा, मैंने एक rule पहले भी बताया था, minus को multiply करेंगे minus से, तो plus हो जाता है, plus को minus से multiply करेंगे, तो minus होएगा, minus को multiply करेंगे plus से, तो भी minus ही आएगा, और दोनों sign plus के आपस में multiply करेंगे, तो answer plus आएग तो अब देखिए, यहाँ पर minus है, यहाँ कोई sign नहीं है, bracket है बीच में, तो इसका मतलब multiply है, तो minus into plus is minus, तो minus का क्या आगया, 10 आगया, अब इसी तरीके से, इस minus क्योंकि यह पूरा bracket है, तो इस minus की multiply, इस minus में भी होगी, minus minus plus, इस चीज़ को बहुत ध्यान से समझेगा, क्य आएगी, और इसका बहुत बड़ा रोल है, फिर से बता रही हो, सिर्फ bracket है बीच में, और बाहर sign है, तो इसका मतलब इस minus की multiply, इसके साथ कोई sign नहीं है, तो that means plus, minus into plus, देखिए, minus into plus, into means multiplication, minus multiplied by plus, तो हमारा कितना आगा था, minus, तो हमारा 10 आगया, minus का, अब देखिए, यह प साथ इसकी multiply होगी, तो minus, minus, क्या होगा, minus multiplied by minus, क्या आता था, plus, तो इसलिए ही आगया, plus one, तो अब देखिए, हम 463 में से 10 minus कर देखिए, तो 453 आगया, plus one कर दिया, तो हमारा आगया, 454 as a answer, let's do second part now, second part is, 563, 563, 2, 563, 2, minus 99, अब इसको भी सेम तरीके से करेंगे, 99 कैसे आ सकता है, 563, 2, minus, अगर मैं 100 में से 1 minus कर दूंगी, तो हमारा 99 आ जाएगा, अब मैं brackets open करती हूँ, 563, 2, अब देखिए, 100 के साथ plus है, बाहर minus है, minus multiplied by plus, minus multiplied by plus, minus, तो ये आ गया, minus का 100, अब इसी तरीके से minus multiplied by minus, minus minus plus, तो ये आ गया, plus का 1, अब 563, 2 में से हमने 100 minus कर दिया, तो कितना आया, 553, 2 आ जाएगा, plus 1, तो ये कितना आ गया, 553, 3 is the answer, प्लीज मेरी सारी वीडियोज देखिए, तब ही आपको ये छोटी छोटी चीज़े जो मैंने अभी बताई हैं, ये हर वीडियो में बता रखी हैं, आप इंको देखेंगे, तो आपको automatically learn हो जाएगी, हमेशा याद रखिएगा, जब दोनों साइन सेम हो, तो हमेशा प्लस आता है, दो सेम साइन की आपस में multiply हो, और opposite साइन की multiply हो, तो हमेशा minus ही आएगा, तो अब इसको क्या लिखेंगे, 8640 minus 999 को क्या लिख सकते हैं, 1000 में से हमारा 1 minus हो गया, तो अब क्या लिखेंगे, 8640, अब दिखिए, मैं यहाँ लिख नहीं रही हूँ, opposite साइन, minus into plus, opposite साइन जब भी होते हैं, तो हमारा क्या आता है, minus क्या आती है, तो minus का 1000, और अगर सेम साइन आपस में multiply होते हैं, तो हमारा आता है, plus, तो plus का 1, अब 8640 में से 1000 गया, तो यहा है, 7640 plus 1, तो answer आ गया, 7641 is the answer, let's do fourth part now, fourth part is, 13006, 13006 minus 4 times 9, तो अब इसको कैसे करेंगे, देखिए, 13006 में से हमने, 4 times 9 को क्या लिख सकते हैं, हम 10,000 में से हम 1 minus कर देंगे, तो हमारा 4 times 9 आजाएगा, that means 9999 आजाएगा, तो अब brackets open कर लेते हैं, इसको easy way में करने के लिए करते हैं, क्योंकि जिससी की हमें, लंभी calculations ना करनी पड़े, ये से वही, तभी method लगता है, जम 999 की form में हमें, माइनस करना होता है, तो ये आगया, 13006, अब देखिए, एक माइनस का साइन है, और इसके साथ प्लस का साइन है, तो अगर दोनों माइनस के साइन है, तो हमारा प्लस का आएगा, तो ये कितना आगया, 13006 में से 10,000 गया, तो हमारा बचा 3006 प्लस 1, तो हमारा आणसर कितना आगया, 3007 इस दा आणसर,